Hello everyone, welcome to our channel. दो मिनट वीडियो सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। इसमें हम UN YEARS के बारे में लेकर आए हैं वीडियो। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जितने भी ONEDAYEXAMS है उसमें बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो इसको ध्यान से देखिएगा। और इसका PDF हम आपको टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड कर देंगे, वहाँ आप इसको डाउनलोड करके याद रख सकते हो। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो आइए देखिए, 2024 जो है इसको कहते हैं, कहेंगे इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमलिड्स। 2023 को बोलेंगे इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स। इसके ऊपर हाल ही में क्वेश्चन भी आया था। 2023 जो है वो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स इसको घोषित किया गया है। 2022 है international year of artisanal fisheries and agriculture, इसके ऊपर ये इसका थीम रहेगा। 2021 ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस साल का क्या UN YEARS जो इंटरनेशनल चीज़ें दिखाई गई हैं वो आइए देख लेते हैं 2021 में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो यह है international year of peace and trust, इसमें बहुत सारा है तो इसको याद रखिएगा अच्छे से। International year of peace and trust, international year of creative economy for sustainable development, third है international year of fruits and vegetables, and next है international year for the elimination of child labour. तो देख रहे हो आप इसमें बहुत ज़्यादा है और रिसेंटली जितने भी ONEDAYEXAMS होंगे उसमें यही सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि अभी हाल ही में तो international years of peace and trust, international year of creative economy for sustainable development, international year of fruits and vegetables, international year for the elimination of child labour, ये चार थीम रखे गए हैं 2021 में। 2020 का था international year of plant health and international year of the nurse and the midwife, तो ये भी याद रखिएगा 2020 का भी पूछा, पूछा जा सकता है। एंड 2019 का international year of indigenous language. एक क्वेश्चन आपके लिए है, इसको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस वर्ष को मोटे अनाज बाजरा का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है? International year of millets declared by UN. तो ये इसका आंसर आप हमें कमेंट करके हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को जरूर लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.